हेलो गाइस, आप देख रहे हैं कूल एंट टेकी यूट्यूब चैनल तो गाइस, काल येनी 29 में को मॉस्को में में भी नोकिया X6 ग्लोबली लॉंच होने बाला है इसका मतलब इंडिया में भी ये फोन बहुती जाल देखने को मिल सकता है जो सामदार दिस्प्ले के साथ दमदार स्पेसिफिकेसंस लेके आता है वो भी आपके बज़ेट में लेकिन नेक्स्ट मन MWC में आग लगा देने बाला येसुस देन फोन 5 भी इंडिया में लॉंच होने बाला है जो नोकिया X6 का डिरेक्ट कॉंपिटिटर बन जाता है क्योंकि दोनो फोन का लूक्स और कुछ स्पेसिफिकेसंस अल्मोस सेम सेम साही है आप सब के मनवा साइट ये डाउट होड़ा है हमें कौनसा फोन लेने के लिए वेट करना चाहिए नोकिया X6 या इसूस Zenfone 5 तो दोस्तो आज इस वीडियो पे में इन दोनो फोन्स का स्पेसिफिकेसंस और प्राइस वेस एक कंपरेजन करने बाला हूँ और बातने बाला हूँ आप के लिए कौनसा फोन लेना बेस्ट होगा सो विडाउट वेस्टिंग अनी मोर टाइम लेट्स गो फोर इट ओके गाइस नोकिया X6 या Zenfone 5 दोनो फोनी नोस टैप डिस्प्लेइ और ग्रास पोरी डिसाइन के साथ आता है लेकिन जो डिफरेंस वह है स्क्रीन साइज का नोकिया X6 पे मिलता है 5.8 इंच का 19.9 Full HD प्लस IPS डिस्प्लेइ कॉर्णिंग गोरिला ग्लस 3 प्रोटेक्शन के साथ जाज Zenfone 5 पे मिलता है 6.2 इंच का 19.9 Full HD प्लस IPS डिस्प्लेइ Zenfone 5 में भी कॉर्णिंग गोरिला ग्लस का प्रोटेक्शन मिल जाता है लेकिन कौन सा भरसर है इसका कोई confirmation नहीं है पर्फरमेंस के हिसाब से दोनों फोन ही अल्मोस सेम सेम साही पर्फरम करेगा क्योंकि दोनों फोन में ही मिल जाता है Qualcomm Snapdragon 686, Doctor Go Processor Adreno 509 GPU के साथ बाकि दोनों फोन का performance side by side compare करने के बाद ही पता चलेगा क्योंकि प्रोसर के साथ सब्ट्राइर optimization और RAM management भी यहाद डिपेंड करता है Nokia X6 तीनों फेरियन के साथ आता है 4GB RAM प्लस 32GB इन्बिल स्टोरेज 4GB RAM प्लस 64GB इन्बिल स्टोरेज दोनों फोन में यह Android Oreo 8.1 का support मिल जाता है लेकिन Nokia X6 आता है Stock UI के साथ और Zenfone 5 आता है ZenUI 5.0 के साथ जो इस उसका कुद का custom UI है इसलिए इस फोन में Zenimoji जासे features मिल जाता है बाकि दोनों फोन में फेस अनलोग और Dual Voltage जासे features मिल जाता है कैमेरास की बात कारें तो दोनों फोन्स में Dual Rare Camera मिल जाता है Zenfone 5 में मिलता है 12MP प्लस 8MP का Dual Rare Camera Setup जाहा प्राइमरी सेंसर के अपाचार है F1.8 और पिक्सल साइसे 1.4 माइक्रान और सेकेंडरी सेंसर के अपाचार है F2.0 और पिक्सल साइसे 1.12 माइक्रान नुकी एक्सिक्स में मिलता है 16MP प्लस 5MP का Dual Rare Camera Setup जाहा प्राइमरी सेंसर के अपाचार है F2.0 और पिक्सल साइसे 1.2 माइक्रान इन पेपाचार दोनों फोन्स का रेर केमेरा अच्छा लग रहा है बाद साइट बाइसाइड का रेर केमेरा ज्यादा अच्छा है Zenfone 5 पे आपको यह आई बेस्ट कैमेरा मिल जाता है फ्रांट कैमेरा की बात करें तो Zenfone 5 पे मिल जाता है 8MP का Selfie Shooter जिसका अपाचार है F2.0 और पिक्सल साइसे 1.12 माइक्रान बाद यहाँ पर Nokia X6 का पल्ला भारी लग रहा है क्योंकि Nokia X6 पे मिल जाता है 16MP का Selfie Shooter जिसका अपाचार है F2.0 और पिक्सल साइसे 1.0 माइक्रान बाद दोनो फोन में ही Dual Tone Dual LED Flash और रेर मानुटर फिंगर प्रिंगर्प्रिंट सेंसर मिल जाता है Nokia X6 कुज दिन पहले चायना में लॉंच हुआ था और Zenfone 5 तीन मान्थ पहले MWC में लॉंच हुआ था दोनो फोन का Chinese प्राइस अगर इंडियान करेंसी में कनभर्ट करें तो Nokia X6 4GB प्लास 52GB का प्राइस साथा है 13999 4GB प्लास 64GB का प्राइस साथा है 15999 करल Nokia X6 साथ ग्लोबली अनॉंस्टों के अंदर इंडिया में भी देखने को मिलेगा येसूस Zenfone 5 भी जोन 15 के आज़ पस इंडिया में देखने को मिल सकता है दोनो फोन ही नेक्स्ट मान इंडिया में लॉंच होगा ये आप कनफर्म्ट हो चुका है प्राइस और स्पेक्स के हिसाब से देखा जाए तो Nokia X6 मुझे Zenfone 5 से बेटल लगा बड़ मुझे नहीं लग तो Nokia X6 इतने कम प्राइस पे इंडिया में लॉंच होगा क्योंकि Nokia का Nokia 6.1 मी मार्केट में है जो Snapdragon 630 के साथ आता है और जिसका प्राइस सोला जास से स्टार्ट होता है बड़ Nokia X6 अगर साई प्राइस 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 पर इंडिया में लॉंच होगा तो सी और पुरा आँक लागा देगा लेकिन एसुस Zenfone 5 भी एक आच्छा वेलोफान मानी मुबाइल है और फ्लिपकर्ट के साथ पर नसिप पे ये मुबाइल इंडिया में आएगा इसलिए हमें साई प्राइस पे मिल सकता है आपके आपके उपर डिपेंड करता है आपको क्या पसंद है अगर आपको सामदर डिस्पले और दमदर स्पेसिफिकसंस के साथ नोकिया जैसे ब्रैंड का भरसा चाहिए तो नोकिया X6 आपके लिए बेस्ट होगा अगर ये वीडियो आपके लिए हेलफूल होता है तो प्लीज लाइक करो आपने दोस्तों फेमिली में स्थेयार करो और इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस क्रिचर में पाने के लिए इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो तो मिलते हैं आकली बार नेक्स्ट और एक एक्साइटिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई गाईस